दिल्ली के लाखों बच्चों को अच्छा भविष्य देने के लिए दिन रात काम करने वाले शिक्षा मंत्री Manish Sisodia को जेल में डाल दिया। उस Manish Sisodia के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिला। घर में चौदह घंटे छापेमारी की सीबीआई ने, कुछ नहीं मिला। दफ्तर में छापेमारी की, कुछ नहीं मिला। गाँव में छापेमारी की, कुछ नहीं मिला। बैंक का लॉकर चेक कर लिया, कुछ नहीं मिला। और आप कल्पना कीजिए कि दस हजार करोड़ की रिश्वत का आरोप लगाया जा रहा है उनके ऊपर। कोई तो संपत्ति मिलती, कोई तो पैसा मिलता, कोई तो कागजात मिलता, लेकिन सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक कारणों से और अपने घोटालों पर पर्दा डालने के लिए नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने Manish Sisodia को गिरफ्तार किया है। Adani की नौकरी करने वाली मोदी जी की सरकार जो लाखों करोड़ के घोटाले में फंसी हुई है, हजार दो हजार करोड़ के नहीं, लाखों करोड़ के घोटाले में, उससे ध्यान भटकाने के लिए Manish Sisodia पे कार्रवाई की जा रही है। और कब की जा रही है? जब संसद में जेपीसी की मांग हुई कि मोदी Adani भाई भाई देश बेच के खाई मलाई, जेपीसी बनाओ, Adani की जाँच कराओ। उससे ध्यान हटाना है, कभी इसी को इसको नोटिस, कभी उसको नोटिस, और अब जेल में डाल दो Manish Sisodia को। वो Adani जिसको नरेंद्र मोदी जी ने कोयला दे दिया, गैस दे दिया, बिजली दे दिया, पानी दे दिया, सड़क दे दिया, स्टील दे दिया, सीमेंट दे दिया, सीपोर्ट दे दिया, एयरपोर्ट दे दिया, यानी आकाश से लेकर पाताल तक सब कुछ दे दिया, ढाई लाख करोड़ का कर्जा दे दिया, चौरासी हजार करोड़ का कर्जा माफ कर दिया। और उस Adani ने क्या किया हिंदुस्तान के साथ? बगल के मॉरिशस में छह कंपनियाँ एक पते पे खोली, फर्जी कंपनियाँ, और बयालीस हजार करोड़ रुपए का काला धन अपनी कंपनियों में लगाया। और ऐसे ही तमाम करेबियाई देशों में फर्जी कंपनियाँ खोल के हजारों करोड़ रुपए अपनी कंपनी के अंदर लगाया। यह काला धन किसका है मोदी जी? पूरा देश आपसे पूछ रहा है। भारतीय जनता पार्टी का काला धन है, मोदी जी आपका काला धन है, आपके अधिकारियों का काला धन है, या फिर आतंकवादियों का काला धन है? किसका काला धन है जो Adani की कंपनी में लगाया?
अगर इसकी जांच हो जाएगी तो नरेंद्र मोदी जी का चेहरा पूरे देश के सामने बेनकाब हो जाएगा। और इसी के कारण Manish Sisodia का मामला उठाया गया है। अरविंद केजरीवाल जी की सरकार जो पूरे देश में सबसे बेहतरीन काम कर रही है, अनुकरणीय काम कर रही है, लोगों को फ्री बिजली देना, फ्री शिक्षा देना, फ्री स्वास्थ्य की व्यवस्था देना, बुजुर्गों की तीर्थ यात्रा कराना, जनहित के सारे काम करने के बावजूद मुनाफे का बजट देना, दरअसल यह गले की हड्डी बन गया नरेंद्र मोदी जी की। वो नहीं चाहते कि देश के अंदर एक ऐसी सरकार चले जो दुनिया और देश के लिए उदाहरण बने। अमेरिका के राष्ट्रपति की पत्नी हिंदुस्तान आती है तो कहती है हमें अरविंद केजरीवाल के स्कूल देखना है, Manish Sisodia के द्वारा बनाए गए स्कूलों को देखना है।